नमस्कार दोस्तों वेलकम है आपका मेरे इस नई वीडियो में दोस्तों आप देखने चंदला कार्ष और आज बहुत खास टोपिक होने वाला दोस्तों आज बात करते हम गाड़ी के माइलेज के उपर दोस्तों बहुत से वीडियो मिल जाएंगे आपको यूटूब पे दोस्तों कमपनी जुरूर बोलती है आपको इतना मैलेज देगी लेकिन उसको मैनेज करना या उससे थोड़ा सा ज्यादा निकालना यह ड्राइवर के उपर डिपेंट करता है और ड्राइविंग जिसकी अच्छी होगी और ड्राइविंग जो टिप्स यह जानता होगा तो वो मैलेज बहुत बढ़िया निकालेगा और आपको आराम से यह गाड़ी अच्छा मैलेज देगी और आपको पता भी नहीं चलेगा आपकी छोटी छोटी बचत करके आपको बहुत अच्छा लगागा तो चलिए दोस्तों आज हम बात करते हैं कि गाड़ी का मैलेज कैसे बढ़ाया जाए यह कैसे थोड़ा बढ़ोत्री की जाए तो चले दोस्तों बने रे मेरे साथ वीडियो को जरावी स्कीप ना करें क्योंकि बहुत खास होने वाला है दोस्तों और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आप इसको सब्सक्राइब कर लिजे लाइक कर लिजे और ह बैल आइकोन की बंटी को जरूर दबा दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिशन आपको जल्दी सी जल्दी मिल सके दोस्तों चलते हैं दोस्तों अभी रोड के उपर प्रक्टिकल करके आपको मैं लोकल रोड पर दिखाऊंगा और हाइवे पर दिखाऊंगा दो करना और कैसे बढ़ाना है उसके उपर पर आपको मैं बहुत यह अच्छा प्रमॉला बताता हूं दोस्तों गाडिका मैलीज बढ़ाना यहरो के खुद की हाथ में बढ़ाना है तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना तो मनी जिस गाड़ी का आपको पता है कि मेरी चेंज करते हो तो मैं आपको गारंटी से कहता हूं दोस्तों आपकी जो एवरेज है वह बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा तो किस आप से कैसे बढ़ाते हैं दोस्तों अगर आपकी स्पीड कैसे लिमिट रखनी है वो चैक करने के लिए मैं आपको छड़ा सा बताता हूं अगर आपकी गाड़ी का स्पीड 20 और 30 के बीच में है दोस्तों धान से सुनना आपके आपकी गाड़ी का स्पीड 20 से और 30 km परती हावर गंटा के स्पीड है और आप लोकर रोड पे चल दो कि यहां पे आप स्पीड ज्यादा नहीं चला सकत इसलिए और आप स्पीड लिमेट पर ही यहां से चलें तो यहां पर अगर आप स्पीड लिमेट के नुसार 20-30 के पर रहते हो तो आपको तीसरे रीर में गाड़ी को रखना है तीस से ऊपर जाते हैं यह जो घर चेंज करना है क्योंकि जो गोड़ी kindergarten करते कि उसी यह गेर के तो आपको यह प्रोडम होगी कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको फ्यूल ज्यादा खर्चोगा और अगर 40 से पचास के बीच में है अगर 40 और 50 के बीच में है तो दोस्तो आप फॉर्ट गेर लगा लीज़िए फॉर्ट गेर अप चेंज कर लोगे तो आपकी गाड़ी स्मूथरी चलेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा और गाड़ी को जोर भी नहीं आएगा आप आवाज से पैचान जाए कि मेरी गाड़ी को मैंने गाड़ी का गेर चेंज किया है या फिर मैं इसको डाउन लाऊं तो यह आपकी गाड़ी से अनबाउप आप प्रक्टिकल समझ जाएंगे और कि आपकी गाड़ी का अच्छा भी आएगा तो दोस्तो अगर पतास से बढ़ने में असानी मिलें दोस्तों ये था गेर चेंज करने की स्पीड की लिमिट आखे आपको किस स्पीड पे कितना घेर चेंज करना चीया शिप्ट करना चीह अब मैं आपको बताता हूं 2-4 और बातें दोस्तों अगर आप ज़्यादा बार बार गाड़ी के ब्रेक के यूज करते हो यानि नोर्मली जहां ब्रेक लेनी की जुरूरत नहीं है और वहां भी आप ब्रेक लेनी की कोशिश करते हो और आप एके सारे ही गाड़ी का स्पीड कम करते हो तो आपको वहाँ पे average अच्छी नहीं आईगी दोस्तो दोस्तो ये धान रहे हैं ब्रेक जरूर लेना है लेकिन जहां आवशक ना हो वहाँ कम लेना है और ब्रेक ज़्यादा ले लेकि आप गाड़ी को चलाओगे तो आपकी average में बहुत फरक पड़ेगा दोस्तो उसके पर भी दोस्तों बहुत डिपेंड करता है गाड़ी का कि average निकाल पाएं आप जब बार-बार कलस दबाते हो और गेर शिप्ट करते हो तो भी आपकी average में फरक पड़ता है आप smoothly चलिए हाँ आगर आपको ट्राफिक है या आपको वहाँ पे लग रहा है कि मेरे को यहाँ ग average जाएगा और सबसे खास टिप्स जो अभी बताने वाला हूं यह मैं आपको हाइवे पर बताऊंगा आपकी average बढ़ाने का सबसे खास टिप्स क्या है उसको सुनिए दोस्तों दोस्तों मैंने बताया कि आपको speed के अमसार आपने अपना गेर शिप्ट कर लिया इसमें आप म जो होती है उसकी ओपर चल रहे हो और आपने 5 गेर लगा दिया यहने 5 गेर यानि आपकी गाड़ी का top-gear का छे निया आक आप स्टैंड करिया यहानी रोख यह आपकी जो speed limit है यानि आपको 70 चलानी है या 80 पर की speed चलानी है तो आप उसके उपर stand करिए stop करिए यह नहीं है कि आप कभी 60 ले जा रहे हो कभी 90 ले जा रहे हो तो आपका mileage कभी भी दोस्त अच्छा नहीं आएगा आप गाड़ी को smoothly चलाइए आप 80 की speed चलना चाहते हो तो 80 की speed रखे ज़्यादा अप डाउन ना करिए accelerator को उससे भी आपकी mileage में फ्रक पड़ता है दोस्तों यह information जो mileage की मैंने तीन-चार बाते आपको बताई है कि speed के उनसार gate shift करना ज़्यादा brake यूजना करना और सबसे कहास बात बताईए कि आपका speed limit जो आपकी जो speed में चलना चाहते हो उस गाड़ी के साथ बताता हूं दोस्तों यह आज का एक टोपिक था कि गाड़ी के mileage को कैसे बढ़ाएं आप इस चैनल को subscribe करजे लाइक कर लीजे और स्टेव जरूर करते हैं और हाँ अपने भाई को subscribe जरूर करके रखिए गा दोस्त जैहीं जैवार्थ